हेलो दोस्तो मैं डॉक्टर वी के आज की इस वीडियो में आपको दिखाता हूँ कि इंसान के सरीर के अंदर के सभी अंग कैसे और कहा होते हैं और उनका क्या काम होता फंक्सन क्या होता है तो जैसे आपको पास में लाके दिखाना चाहूँगा पूरी बॉड़ी को एक एक कर है और इस भारगन दिखाऊंगे पेट के आरगन दिखाऊंगा नोज में होता है देशन नटतर कता हैं बलागन यंशाना के ब्लतनगे की आपको निच में आत बता चुल महें सब्सक्यों कर दो क benefici ह यह भाईल जूस भी बनाता है जो भी हम खाते पीते हैं इस ही का कम है जिसको भी दे-टोक्सिफाइबत को खाने में से निकालने का काम ठीक है अब ये दूसरा और का ना यह इस टमक याहनी इसको बोलते हैं याँ हम जो भी खाते हैं वह फूट पैप से इसे के अंदर आता है ईसी के अनतर बनता है ये अनतर जो दिख रहा है फ recib है अब इसके बाद में ये जो सब्रसके बाहर साना जाता है अ. यहां से इसका पहली पाहरी पाद होता है है यह ए सल इंडेश्टन का फ़र्स पाड देख रहा है इस धूसरे नीचे के पार देख रहे है तो जुनम के वास इसको हम इलियम बोलते हैं, है ना, सीकम बोलते हैं, सौरी, इसको सीकम को फिट कर दिया है, तो जैसे खाना खाया चोटियां से घुंगता हुआ आएगा, इस बाले पॉइंट से बड़ी आत में जाकर मिल जाता है, यानि बड़ी आत का यह बाला पाट है सीकम, अच्छा बड अब जैसे बड़ी आत के पाट है, अब जैसे मैं बड़ी आत को यहां से अढ़ा देता हूं आगे से, तो आपको यह देखेगा पीछे पैंक्रिया, यह होती है पैंक्रिया, जैसे इंसुलिन बनाती है ना, डाइविटीज में दिक्कत आती है, तो इसी की वज़े से आती है, और इसके अंदर पैंक्रियाटिक जूस भी बनता है, जैसे यह डाइशन में हल्प करता है, वो निकल के यहां से छोटी आत में यह दूड़ी आत में आकर मिल जाता है, जो यहां से निकलके यूरिनारी बिलेडर पर नीचे यानी पिसाब की थैली में आ जाता है, तो कभी-कभी सुनाएं ऐसे आपने किडिनी के अंदर पतरी बन गी तो इसी उरेटर के अंदर अटक जाती है, ऐसे कहीं पर यहां पर कहीं भी अटक सकती है, वो है ना, तो यह उरे अच्छा इसके बीच में आयोटा दिख रहा है यानि के आपको यह जो स्प्लीन दिख रहा है यानि के लेप्ट किट्नी के उपर यह होता है इसको तिली बढ़ गई है साज़ी करके इसको निकालना पड़ता इसका काम होता यानि के ब्लेड को फिल्टर करना अब यह नीचे आपको दिख रहे हैं हमारे मेल ओरगन दिख रहे हैं चैसे अब आपको बहार निकाल के दिखाता हूं आपको निकालकर अपको यह पिछे-ल रेक्टम को और समी बेल् Solom स्टोर होता है कि यूरीन तो ये इस नली नियूरत्रा तो ये यूरे इंलाज ओता है यानि श्टार्टा बढ़ा निकले नली रदाहता है कि आख वो पर चाहरे इस के थाला चारही ुटद से anosmmya यदो समस्क्राएक करणितों है 데200 यहां से माँलो है आगे साइड में वलबवा देख रहा हा है यानि दो क्यादक लिएका मैं आपको आपको दिखाता स्वाइब क्या आप यह मसलिधेingenर के ओनरी माँश मेदा कनला भी आपको आगे साइड में वलवा दिख रहा है यानि वयाना वगरा होती है इसके अंदर और नीचे सायर में आपको दिखेगा एनस यानि मल दुआ जिसके दूरू इस टूल पास होता है उपर वलवा दिख रहा है अब जैसे मालो इसको मैं अंदर से दिखाता हूं खोल के आपको ठीक है तो जैसे म अब इसे बच्चे दानी के अंदर, महलों यह मैं इसको लगा देता हूँ इदर अब इसके सामने यानी पिसाब की थ्याली आगे होती है बच्चे दानी के और इसके पीछे जो देखेंगे रेक्टम होता है और यह वयाना जहां से बच्राइब बढ़ी होता है तो इसी आप दिखाता हूं मैं आपको तो जैसे मालों और उपर की आते हैं लंग्स यानि इच्छाती के और गन बचे यह हैं यह हमारे दोनों लंक्स यह लेफ्ट और राईट लंग है अब इनका काम है ऐसे हम सांस लेते है तो सांस औक्सिएन आती है लंक्स के अंदर और इधर से हाट से बलड आता है तो बलड में एक्षेंज होता है अब यह से माल लो इसको बाहर निकाल के दिखाता हूँ तो अंदर से देखेंगे यह इसे आटरी रें आटरि है बॉर बॉर्ट को लगर अब इसे सुना बॉलि हो ने राइटो कुह आया बॉल मुंक हुटquito है यानि सांस से लेके आते तो अंदर जाता है अब जिसे मालो ऊपर के और बाकी आपको और गन दिखा यह दिख रहा है पैरोटेट ग्लेंड जो कान के अंदर होती है जो लार या सलायवा या थूक बनाती है वो डक्ट के तुरू मुंग के अंदर आता है अच्छा इसमें और dcgland होती है जो जालायवा या थूक बनाती है यांनि यह tung है tongue के नीचे अच्छे होती है यह subtle जीफ्ली o तर जो में दूसी होती है जो की sli बनाती है यह हमारी और आप 70 समय स्गष के चरों साइड में छे मसथ सोथी जिसमें चार रिकटाइ या दो आपको मुव करवाती है उपन नीचे या इदा उदा देखने में ठीक है तो यह आपके यानि मुवमेंट वो मसल करवाएंगी अब इसके बाद में हम नीचे गले पर देखते हैं तो आपको एक और ओर गन दिखेगा यानि के ग्लेंड दिखेगी जिसको हम बोलते है थैरोड यह थैरोड गलेंड यह से सुनाए ना TSHR 3D4 हाइयर्मोन या या थैरोड है थैरोड हाइपधरोडियम हो गया वो इसी में होता है अब जैसे आप ऊपर चलते है ब्रेंड में तो यह आपको ब्रेंड दिख रहा है अब जैसे यह मैने निकाला सेरिबेलम यानि छोटा ब्र नीचे यह होता है व्रेंग के नीचे यह हमारा Cerebra में यह Corpus Keloosum में जो के एक आदर दिमाग को दूसरी साइट के दिमाग से जोडता है यह बाकी Midowan Sponso Merula Spinal Cord है जो कि पूरे नस होती है जो कि हमारी गर्दं के लिए पेट मैंसे पेट में और कमर से नीचे नीचे पेटें के लिए निकलती तो जाए आपको पर्यऋब को पिसक एखेंस को और जिय को उती साल को न फूट आँ इसके नीचे आपको एक बड़ी नस्व दिखेगी इसको शाटिक नर्फे जब ढ़रता है तो यह अनो पर सेयग में दर्द करता है, इसको साईटिक का इसलिए पहन आता है, इस पैंग नर्व होती है साईटिक नर्विंativa जो होती है इसके लाब आपको और दिखाऊँाँ हॉ मशल्स दिखाते है । ऐसे आपते में अगे साइब तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल पर ऐसी बहुत सारी वीडियो डली है जो आपके यूजफूर रहेंगी ठीक है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें कमेंड करके जरूर बताए कोई प्रोब्राम ह तो thank you